हाय दोस्तों, welcome back to my channel. आइए तो मेरा यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है दोस्तों। आज हम हेल्दी वर्जन पराठा लेके आए हैं आप लोगों के लिए, जो बच्चों की टिफ़िन रेसिपी भी हो सकती है, आप बनाना चाहें तो दोस्तों। मुझे पता है आप लोग बनाएँगे ज़रूर, ये रेसिपी मेरे साथ शेयर करेंगे और कमेंट बॉक्स में बताएँगे कि मैंने ये बनाई है, देखी है और आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ दोस्तों ज़रूर बताइएगा, बना के ज़रूर देखिएगा। और मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर subscribe कर दीजिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा। आइए दोस्तों तो टेस्ट करके देख लीजिए यमी यमी टमाटर की चटनी के साथ लौकी का पराठा, यम यम। ये देखिए मैंने लौकी ले ली है, एक गोल लौकी ली है, आप कोई सी भी लौकी ले सकते हैं। इधर ले लिया मैंने ग्रेटर, तो ग्रेटर मैंने महीन वाला नहीं है, छोटा वाला नहीं, बहुत मोटे मोटे चंक्स देखिए आप लोग को साफ नज़र आ रहा है, मोटे मोटे चंक्स हैं। बहुत छोटा छोटे चंक्स वाला नहीं लेना है, जिससे लच्छे हमारे मोटे मोटे आए, ताकि जो हमें मुंह में जब बाइट हम लें तो इसके चंक्स हमको पता चले, टेस्ट पता चले कि हम कैसे खा रहे हैं। तो अच्छा लगता है दोस्तों जब मुंह पे आता, मुंह में आता है। आप बना के देखिएगा। इधर मैंने कद्दूकस कर लिया था तो इसका पानी निकाल लिया है, नमक डाल के रखा था मैंने, तो जब लौकी में नमक डालते हैं तो पानी छूटता है, वही बस निचोड़ के मैंने पानी अलग करके रख लिया है। पानी का हम बाद में यूज़ करेंगे दोस्तों। इधर हमने अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, प्याज और थोड़ा सा कड़ी पत्ता ले लिया है, महीन महीन चॉप कर लिया है इसको। इधर लिया है कढ़ाई, कढ़ाई में ले लेंगे हम थोड़ा सा तेल सरसों का। आप बटर में भी बना सकते हैं इसको, बटर में भी फ्राई कर सकते हैं, देसी घी में भी फ्राई कर सकते हैं। इधर लहसुन डाल दिया है, अदरक डाल दिए है थोड़े से कट करके, जो मैंने कट करके रखे तो वो डाल दिए हैं। थोड़ा डाला है जीरा, इधर डालेंगे हरी मिर्च दोस्तों। जो भी चॉप करके डाला था वो सारा सामान आप थोड़ा थोड़ा करके धीरे धीरे करके डाल देंगे इसमें। और गैस की फ्लेम रखेंगे लो। आप इसके साथ कोई भी वेजिटेबल्स डाल सकते हैं दोस्तों, गाजर या आपके पास शिमला मिर्च, जो भी बच्चे पसंद करें। पनीर अगर खाना चाहे बच्चे तो पनीर भी डाल सकते हैं। ये मैंने कड़ी पत्ता डाल दिया दोस्तों। इधर डालेंगे थोड़ी सी हींग, प्याज डाला है, हींग डाल दिए मैंने दोस्तों, प्याज भी डाल दिया है। सारे वेजिटेबल्स जो हमने कट किए थे हल्का सा भून लेंगे उनको, ज़्यादा नहीं भूनना है। और इधर जितने मसाले थे सूखे हमने डाले हैं, जो आप टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको पसंद हो वो सारे आप मसाले डाल सकते हैं। हल्दी, मिर्च, नमक, मसाला जो भी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कम कम ज़्यादा कर सकते हैं दोस्तों। अगर हरी मिर्च डालिए बच्चों को ना पसंद हो तो आप लाल हल्की सी डाल सकते हैं। ये देखिए मैंने मसाले भून लिए हैं अच्छे से सारे। धीमे भी धीमी गैस रखनी है, लो फ्लेम रखना है।
धीरे धीरे भूनना है इसको। और जैसे ही ये मसाले भुन जाएं वैसे लौकी हम डाल देंगे इसमें। लौकी में दोस्तों कितना भी पानी हम निचोड़ दें फिर भी थोड़ा बहुत पानी निकलता है। ये चिली फ्लेक्स थोड़े से डाले थे एक चुटकी मैंने, इधर डाल देंगे भुना हुआ जीरा। इसमें काला नमक दोस्तों ज़रूर डालिएगा। लौकी ये ध्यान करके डालिएगा दोस्तों, क्योंकि लौकी जब हम आ, पानी रिलीज़ इसका होता है, जब हमने रखा था थोड़ा सा नमक डाल के, तो लौकी को नमक थोड़ा आ, पानी निकलता है ना, तो इसलिए नमक डाल के रखा था, तो ध्यान रखिएगा नमक उतना ही डालिएगा, ज़्यादा ना हो जाए नमक, क्योंकि जो हम हमने लौकी का पानी जो निकाला है ना, उसका हम आटा लगाएंगे, तो आटे में भी नमक होगा, लौकी में भी नमक, क्योंकि पहले भी नमक डाला था हमने, क्योंकि पानी रिलीज़ हो जाए इसका, तो मसालों के साथ थोड़ा ही नमक डालिएगा, देख लीजिएगा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि ज़्यादा नमक हो जाता है तो फिर अच्छा नहीं लगता टेस्ट। पराठा पूड़ी किसी में भी ज़्यादा नमक नहीं अच्छा लगता है, कम होता है तो ऊपर से डाल लो, लेकिन ज़्यादा में नहीं। इधर हमने आटा ले लिया है और जो इसका पानी बचा था ना लौकी का दोस्तों, इधर उसमें एक चम्मच डालेंगे बेकिंग पाउडर। ये देखिए कैसे एक्टिवेट हो गया है जैसे मैंने डाला है, क्योंकि लौकी में थोड़ा मीठापन होता है और नमक मैं नमक तो डाला था ही, नमक का तो है ही पानी ये। इसमें बेकिंग सोडा चुटकी भर डाला है। अब इसको मिला लेंगे हम और इससे हम लगाएंगे आटा। सो ये पानी फेंकिएगा नहीं दोस्तों, बहुत हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद होता है। लौकी का पानी फेंक फेंकते नहीं है दोस्तों, या आप सब्जी बनाते हैं तो उसमें भी आप डाल सकते हैं किसी भी सब्जी में। फ़िलहाल तो हम आटा लगा लेते हैं इससे मिला के, ये हमने आटा लगाएंगे इससे। आटे में अगर कम पड़ता है पानी तो सादा पानी आप ले सकते हैं बाद में। ये वाला पानी हम पूरा डाल देंगे, क्योंकि मैंने लिया था थोड़ा सा पानी और लिया था। और आटा हमें लूज़ लगाना है, ज़्यादा मतलब टाइट नहीं करना है, सेमी सॉफ्ट रखना है, सॉफ्ट ही रखना है आटा। अगर आटा टाइट होगा तो पराठे हमारे फट जाएंगे, तो ये ध्यान रखिएगा आटे के लिए, पराठे के लिए जो आटा लगाएंगे वो सॉफ्ट लगाएंगे। ये देखिए थोड़ा पानी मैं दिखा रही हूँ आपको, मैंने थोड़ा पानी लिया है दोस्तों। इसे धीरे से आटा लगा लेंगे हल्के हाथ से, टाइट डो नहीं लगाना है। और इसमें तेल थोड़ा सा हम डाल देंगे ताकि आटा हमारा सॉफ्ट लगे। दोस्तों बना के ज़रूर देखिएगा, पराठे इतने टेस्टी बनते हैं, इतने यम बनते हैं बच्चों के लिए तो बहुत, बच्चे तारीफ़ करते नहीं आपकी हटें भूलेंगे कि हाँ मम्मी बहुत अच्छे बने हैं। बच्चे जितनी बार पराठे ले रहे थे उतनी बार कह रहे थे कि मम्मी बहुत अच्छे बने हैं। सो मम्मियों के लिए तो ये बहुत आ, मतलब फेमस वर्ड है ना कि बच्चे बोलते हैं कि हाँ बहुत टेस्टी बना है मम्मा, बहुत अच्छा बना है, तो अच्छा लगता है ना, सुकून मिलता है दिल को। सो बना के ज़रूर दोस्तों देखिएगा, बहुत बहुत टेस्टी बनते हैं।
सोच भी नहीं सकते बच्चे कि लौकी के पराठे। ये मेरी वीडियो जो मैंने ऐड नहीं हो पाई है, यहाँ पे स्किप हो गई थी दोस्तों, मैंने कैमरा मेरा ऑन नहीं हो पाया था, भूल गई थी मैं, फिर मैंने दोबारा से रिकॉर्डिंग की है ये। ये देखिए अब मैं दिखा रही हूँ, एक लोई ले लेंगे, उसमें हम क्या करेंगे, लोई लेके जो फिलिंग है अपनी, थोड़ी सी फिलिंग रखेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं रखना है, उतनी रखिए जितना आप इसके अंदर अंगूठे की सहायता से इसको अंदर कवर कर देंगे। ये देखिए, और जो एक्स्ट्रा आटा होगा ना ऊपर से वो निकाल दीजिए। बहुत ज़्यादा आटा नहीं लेना है, इस तरह से सूखा आटा लेके और हाथों से हल्का हल्का दबा लीजिए इसको। ये देखिए हाथों से दबा लीजिए और फिर हम धीरे धीरे हल्के हाथ से बेल लेंगे। बिल्कुल हल्के हाथ से इसको बेलना है, ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है, ठीक है। ये देखिए हल्का फुल्का निकलेगा तो कोई डर की बात नहीं है दोस्तों, पराठे में तो हल्का फुल्का निकल जाता है। और क्या मैंने कहा, जैसा कि बताया कि लौकी में कितना भी पानी हम सुखा लें फिर भी थोड़ा बहुत मॉइस्चर रह जाता है, क्योंकि हमने मसाले डाले, नमक डाला है, तो उससे थोड़ा बहुत तो रिलीज़ होता ही है दोस्तों। ये देखिए पराठे हमने सेक के रख लिए हैं। अभी मैं एक तरीका आप लोगों को और बताऊंगी, उससे क्या होगा कि आप आराम से फिलिंग भर लेंगे और आपको दिक्कत भी नहीं होगी। इधर मैंने दो से तीन पराठे सेक के रख लिए हैं, मतलब बना के रख लिए हैं। अब इकट्ठे सेकेंगे, क्योंकि बच्चे जब बैठते हैं तो मम्मा और चाहिए और चाहिए कहते हैं ना, तो इसलिए पहले से ही तैयारी करके रख लो, वो ज़्यादा अच्छा है। सो, इधर मैंने ये वाले बना लिए हैं। अब एक तरह से मैं आपको और बताती हूँ, शायद आप लोगों को भी पता हो दोस्तों, मैं ऐसा नहीं कह रही कि आपको नहीं पता होगा, आजकल सभी लोग जानते हैं। तो ये तरीका मैंने आप लोगों को दिखाया, ये निकल जाती है तो कोई डर की बात नहीं है, ठीक है। यम अच्छा लगता है, यम्मी लगता है खाने में। लौकी अगर बाहर निकल जाती है पराठे से थोड़ी सी भी तो वो क्रिस्पी हो जाता है पराठा खाने में। ये देखिए दो छोटी छोटी लोई ले ली है मैंने, एक साइज़ की ले ली, ले लीजिएगा आप लोग। और फिर इसको क्या करना है, दो रोटी बना लेनी है हमको इस तरह से। ये देखिए बहुत ज़्यादा बड़ी रोटी नहीं बनानी है, छोटी छोटी जैसे पूड़ी का साइज़ जो होता है इस तरह से साइज़ ले लीजिएगा आप, ठीक है। बस इतना साइज़ हम बढ़ाएंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे, ठीक है।
दूसरी भी इतना ही बड़ा साइज़ कर लेंगे जितनी पहले हमने बेली है, सेम वही साइज़ की कर लेंगे। छोटी बड़ी हो जाती है तो कोई बात नहीं, लेकिन आप देख लीजिएगा साइज़ अगर बराबर है तो ज़्यादा अच्छा है। थोड़ा सा सूखा आटा लेंगे और इसको लगाते हुए बेल लेंगे। अब जो फिलिंग है ना, जो हमने बनाई है लौकी की, वो इसमें हम फिल कर लेंगे। ये देखिए, जितना आपको ठीक लगे उतना भरिएगा इसमें, ज़्यादा नहीं कि बाहर निकल जाए। इस तरह से भर लीजिएगा और साइड में भी लगा लेंगे ताकि बेलते समय बहुत ज़्यादा साइड में ना लगाइएगा दोस्तों, बीच में रखिएगा, बेलते समय वो साइड में आ जाती है। ये देखिए, ये दूसरे, दूसरी रोटी से हम इसको कर देंगे कवर, ठीक है, और साइड इसकी दबा देंगे हाथ से। ये देखिए इस तरह से, ठीक है, हाथ से इसको ऐसे करके फैला लेंगे, दबा देंगे अच्छे से और फिर सूखा आटा डाल के हल्के हल्के हाथ से इसको बेल देंगे, ठीक है। बिल्कुल हल्के हाथ से बेलना है, कस के दबाना नहीं है। ये देखिए इस तरह से बन गया पराठा। तो इससे एक फ़ायदा है दोस्तों, हमारी फिलिंग भी नहीं निकलेगी और पराठे में दो पराठे हमारे बन जाएंगे। इसको जब हम बनने के बाद आपको दिखाएंगे, खोलेंगे तो इसमें देखिएगा आप दो पराठों का काम करेंगे। अगर दो बच्चे बैठे हैं खाने के लिए, मम्मा दो मम्मा दो, तो प्लीज़ इस तरह से आप बना के देखिएगा, बहुत जल्दी बनता है और बच्चों को भी संतुष्टि हो जाती है कि चलो मम्मा ने हमें दे दिया है। तो इस तरह से बनाइएगा, क्योंकि मैं जानती हूँ मेरे बच्चे जब बैठते हैं तो एक को चाहिए तो दूसरे को भी चाहिए ना, मम्मा मुझे पहले। तो इस तरह से आप बनाइए, जल्दी भी बनता है और अच्छा भी लगता है, मतलब बहुत टेस्टी लगता है पराठा। मैं सोच नहीं सकती थी दोस्तों कि लौकी का पराठा भी इतना अच्छा लगता है। मैं बना चुकी हूँ कई बार, जब मैंने पहली बार बनाया था तब की बता रही हूँ, तो मुझे नहीं पता था कि ये इतना टेस्टी लगेगा। बस मैंने सोचा और बस बना दिया। लेकिन अच्छा वर्जन है बच्चों के लिए, हेल्दी वर्जन है दोस्तों, बहुत अच्छा है, मतलब नंबर वन का है। लौकी बच्चे नहीं खाते हैं, आनाकानी करते हैं, मुंह सुकोड़ते हैं, लेकिन इस तरह से ना बच्चे मुंह सुकोड़ेंगे ना आनाकानी करेंगे, बस सीधे मांगते जाएंगे। और आप दही के साथ, चटनी के साथ, किसी के साथ भी इसको एंजॉय किए करेंगे, बच्चे भी करें बड़े भी करें, सब लोगों के लिए बहुत अच्छा है। ये देखिए पराठे सिक के तैयार है, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी दोस्तों। ये देखिए मैंने खोल के दिखाया है, दो पराठे बन के तैयार हुए हैं, दोनों में फिलिंग अच्छे से भर गई है दोस्तों। इस तरह से बनाइएगा दोस्तों।
बहुत अच्छा तरीका है बनाने का और सिंपल तरीका है। निकलने का बिल्कुल भी नामो निशानी कहीं से नहीं, तो आपकी फिलिंग जो भी आप जिस जी जिस वेजिटेबल्स की भी फिलिंग भरेंगे, प्याज का पराठा बनाना चाहे प्याज का भी इस तरह से बन सकता है दोस्तों, किसी का भी बनाना चाहे। मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी दोस्तों और पराठे जो मुझे आते हैं और रेसिपी जो पराठे वाली है या जो आगे रेसिपी मैं करना चाह रही हूँ वो आपको बताऊँगी। तो आप देखिएगा मेरी वीडियो में। इसी तरह से आगे कमेंट लाइक शेयर करते रहिए और support करते रहिए, तो मैं भी अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए लाती रहूँगी दोस्तों। इधर हम क्या बना रहे हैं, टमाटर की चटनी। तो मैंने ले लिया आठ से दस टमाटर, अच्छे से वॉश कर लिए हैं। इसका आगे का हिस्सा हम निकाल देंगे, सारे टमाटर कट करके रख लेंगे इस तरह से। देखिए कितना अच्छा लग रहा है टमाटर, देख के लग रहा है बस। अच्छा ये बताइए दोस्तों, किस किस ने टमाटर बचपन में खाए हैं और कौन अभी भी खाता है टमाटर नमक डाल के? मुझे तो बहुत अच्छे लगते हैं दोस्तों। ठंडियों में जब, खासकर ठंडियों के जो टमाटर जो आते हैं एकदम यम यम जो टमाटर देसी वाले होते हैं वो, ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। इनको ऐसे करके मैंने नमक डाल लिया है दोस्तों। एक फ्राई पैन ले लेंगे, उसमें थोड़ा सा तेल लगाएँगे, दो चम्मच तक सरसों का तेल है दोस्तों। मैं ज़्यादातर दोस्तों सरसों के तेल में ही सब्जी बनाती हूँ, मैं कोई और तेल यूज़ नहीं करती हूँ। सो मैं आप लोगों को भी यही राय दूँगी कि आप भी घर का सरसों का तेल अगर हो तो सरसों ही पिरवाएँ। जो स्पेनर पे सरसों का तेल निकलता है ना, जैसे पहले तेल हम लोग गांव में तेल सरसों से निकलवाते थे, इस तरह से मैं भी अभी गांव से ही अपना तेल लेके आती हूँ। मेरे खेतों में सरसों होती है दोस्तों, तो मैं उसी का ही तेल ज़्यादातर यूज़ करती हूँ। तो हो सके आप लोग भी, मैं यही आप लोगों को राय दूँगी, सरसों का तेल यूज़ करें, हेल्थ के लिए भी फ़ायदेमंद है दोस्तों। ये देखिए सारे टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। मैंने चिमटे की सहायता से, आप स्पून की सहायता से, किसी से भी आप इसके स्किन गर्म है दोस्तों, ध्यान से इसके सारे छिलके निकाल के अलग कर लेंगे, सारे छिलके अलग कर लेंगे। ये देखिए मैंने कर लिए हैं। टमाटर भी हल्के से ठंडे हो गए हैं। मैं थोड़ी देर बाद आप लोगों को दिखा रही हूँ क्योंकि मुझे पीसना है दोस्तों, इसकी हमको आ, प्यूरी बनाना है। सो ठंडे होने के बाद ही बनाएंगे। इधर हमने लहसुन ले लिया, अदरक, हरी मिर्च और थोड़ा सा प्याज, ठीक है। इधर देखिए मिक्सी के जार में हमने टमाटर ले लिए हैं। इनको अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। बहुत ज़्यादा महीन पेस्ट नहीं करना है, वो तो एक बार दो बार चलाएंगे क्योंकि जो टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं ना, कच्चे तो है नहीं, तो सॉफ्ट हो जाने के बाद इनको फ्राई किया था हमने, तो उसके बाद तो जल्दी इसमें टाइम ही नहीं लगना, बस एक बार घुमाएंगे पिस जाएगा। ये देखिए प्यूरी बना ली हमने टमाटर की। प्यूरी बनाने के बाद इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे बाउल में, ठीक है। इधर ले लिया है मैंने तड़का पैन, डाला है सरसों का तेल दो चम्मच। इधर डाल देंगे जीरा, जीरा जैसी तड़के का वैसी डाल देंगे हींग थोड़ी सी।
और इधर डालेंगे लहसुन डाला थोड़ा सा मैंने, लहसुन ज़रूर डालिएगा, अगर लहसुन हो सके तो थोड़ा सा कू कूट लीजिएगा किसी से, इमाम दस्ता होता है इसमें, उससे कूट लीजिएगा, या जो आपके पास अवेलेबल हो उससे आप महीन महीन तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैंने कट किया था लेकिन उससे फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है। इधर मैंने कड़ी पत्ता भी डाल दिया है, थोड़ा सा प्याज डाल दिया है, थोड़ा सा नमक डाल दिया है, थोड़ा सा काला नमक डालेंगे, आप डाल दीजिएगा, मैं शायद बाद में डाली थी। ये थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च है, इधर थोड़ी सी हींग और डालिए दोस्तों, नहीं नहीं काला नमक है, सॉरी दोस्तों, ये मैंने काला नमक डाला है, जो कैच का आता है, बड़ी डिब्बी आती है, वो मैंने डाला है। ठीक है दोस्तों, आप मैं खड़ा ज़्यादातर डालती हूँ, लेकिन आज जो हाथ में आया वो मैंने डाल दिया है। पिसा भी रखती हूँ, खड़ा वाला भी रखती हूँ, खड़ा वाला मैंने पीस के रख लिया है। तो आप लोग भी काला नमक ज़रूर यूज़ किया करिए सब्जियों में, चटनी में, बहुत अच्छा लगता है। इधर तड़का हमारा लग गया है दोस्तों, आइए यम यम चटनी टेस्ट कर लीजिए। देखिए कितना अच्छा लगता है। इसके ऊपर हम प्याज और डाल दें तो और टेस्टी लगता है। देखिए दोस्तों प्याज डाला है मैंने, प्याज डाल देंगे, थोड़ा सा हरा धनिया से गार्निश करेंगे चटनी को। अच्छी लग रही है ना दोस्तों देखने में? देखने में ही नहीं दोस्तों, खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। पराठे के साथ तो इसका लाजवाब एकदम इसका साथ है। हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट आपको अच्छी लगेगी दोस्तों। बनाइएगा यम यम पराठे और चटनी, ये लीजिए इस तरह से सर्व करिए, बच्चों को खिलाइए, आप भी खाइए। और प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी है। लाइक शेयर subscribe करना मत भूलिएगा दोस्तों। प्लीज़ मेरी रेसिपी फुल वॉच कीजिएगा एंड कमेंट करके बताइएगा आप लोगों को कैसी लगी है। प्लीज़ दोस्तों, बाय दोस्तों, thank you दोस्तों।